नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये हिंदी लिटरेचर का और साथ में इस चैनल का भी सेकंड लेक्चर है। पहले लेक्चर में हमने जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उसको चार काल में डिवाइड करके देखा था, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। और देन हमने जो आधुनिक काल था उसका भी फर्दर डिवीज़न किया था। ये हमने एक ब्लूप्रिंट टाइप से लिया था जिसमें हमने हिंदी साहित्य के इतिहास को एक श्रृंखलाबद्ध क्रम में देखा था, ठीक है। इसके बाद हमने आदिकाल फर्स्ट लेक्चर में अपना पढ़ना शुरू कर दिया था और हमने देखा था कि आदिकाल की वो कौन सी पृष्ठभूमियाँ थी जिनके आधार पे हम साहित्य को जज कर सकते हैं और साहित्य की क्या प्रवृत्तियाँ थी जिनके आधार पे हम उस समय की राजनीतिक परिस्थितियों को देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी आदिकाल के अंदर जो हम सेकंड लेक्चर में पढ़ने वाले हैं ये है जैन काव्य। इसके बाद देखिए लौकिक साहित्य आता है और लौकिक साहित्य के बाद लौकिक साहित्य में आपको अमीर खुसरो और विद्यापति इन दो को पढ़ना है। तो धार्मिक साहित्य के अंदर जैन और लौकिक के अंदर अमीर खुसरो और विद्यापति, इन तीन को हम इस लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। पहले हम देखते हैं जैन काव्य। तो देखिए जो जैन वर्ड है इसकी जो उत्पत्ति हुई है वो निकल के आया है जिन से, और जिनका मतलब होता है विजेता। और यहाँ ये किस कंटेक्स्ट में यूज़ है, जिसका सांसारिक विषयों से, जिसका सांसारिक आकर्षण के ऊपर विजय हो गई हो, उस पर विजय पाने वाले को बोला जाता है जिन, यानी कि जैनी, ठीक है। अब इसके कुछ महत्वपूर्ण कवि जो हमें देखने हैं उनमें से पहले हैं स्वयंभू, फिर हैं हेमचंद्र और हैं पुष्पदंत। इसके अलावा जो हैं वो आपके राम सिंह और धनपाल, इनका भी नाम आता है, ठीक है। अब हम पहले कवि देख लेते हैं स्वयंभू। देखिए स्वयंभू ने पौम चरियुम की रचना की थी जिसको पद्म चरित्र भी कहते हैं, और इसी बुक के आधार पर इनको अपभ्रंश का वाल्मीकि भी कहा जाता है। ये पौम चरियुम आपको नाम याद रखना है, ठीक है, क्योंकि ये एक बुक है जिसके आधार पर इनको अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। ये पौम चरियुम क्या है, ये रामचरित्र पर आधारित एक जैन रामायण है, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो कवि थे वो थे हेमचंद्र। हेमचंद्र ने जो बुक लिखी थी वो थी सिद्ध हेम शब्दानुशासन। ये ग्यारहवीं शताब्दी के कवि हैं और इनकी भी इस बुक का नाम आप याद रखेंगे। इस बुक के नाम के आधार पर इनको प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है, ठीक है। देखिए प्राकृत के बाद ही फर्दर भाषा का विकास हुआ, ये सब चीज़ें हम भाषा के विकास में देखेंगे। उसके बाद प्राकृताभास अपभ्रंश आई, देन उसके बाद आपकी मध्य अपभ्रंश बोलते हैं, उसके बाद एक तरीके से जो परिष्कृत अपभ्रंश हो गई है या परवर्ती भी बोल देते हैं, ये आई। और फिर परवर्ती अपभ्रंश से हिंदी की अलग अलग बोलियों का और हिंदी का विकास हुआ। तो ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो अब आपने क्या याद रखना है, जब भी टिप्पणी करने आएगी तो ये बातें इस वाली बुक का नाम और ये बुक का नाम आपको याद रखना है, ठीक है।
उसके बाद तीसरे कवि हैं पुष्पदत्त, इन्होंने अणाय कुमार चरियु इसकी रचना की है, ठीक है। अब देखिए शिल्प के बारे में बात कर लेते हैं तो इन्होंने बेसिकली दोनों तरह के काव्य रूप लिखे हैं, प्रबंध भी लिखा है, मुक्तक भी लिखा है। देखिए हमने यहाँ पे देखा ना रामचरित्र के आधार पर रा, जैन रामायण की रचना की है पौम चरियम, तो ये अपने आप में कैसा काव्य हो गया, ये एक प्रबंध काव्य हो गया, ठीक है। वहीं पे जहाँ इन्होंने कुछ दोहों की, कुछ जो है छंद में रोला सोठा, इन सब में दो दो चार चार लाइनों की मुक्तक जो रचनाएं हैं, जहाँ पे इन्होंने कुछ उपदेशात्मक तरह का काव्य भी लिखा है, तो इसमें उन्होंने फुटकल वाले जो है पद भी लिखे हैं। तो शिल्प में जो है काव्य रूप दोनों तरह के लिखे हैं, प्रबंध भी और मुक्तक भी, ठीक है। भाषा किस तरह की थी, तो देखिए प्राकृत और अपभ्रंश के बीच की भाषा थी, यानी कि भाषा मुख्यतः अपभ्रंश ही थी, लेकिन क्या थी, प्राकृत का आभास लिए हुए थी, इसलिए कहते हैं प्राकृताभास अपभ्रंश थी, ठीक है। इसके बाद देखिए है कि इन्होंने साथ में क्या किया है, उपदेशात्मक रासो काव्यों की भी रचना की है। जब हम रासो काव्य पढ़ेंगे तो उसमें भी हम बताएंगे कि कुछ जैन कवियों ने भी रासो साहित्य की रचना की है, लेकिन वो श्रृंगार या वीरता पे आधारित ना होकर किस प्रकार के थे, उपदेशात्मक प्रकार के थे। तो इनमें से जो जिनदत्त सूरी हैं उन्होंने उपदेश रसायन रास लिखा है, शालिभद्र सूरी हैं इन्होंने लिखा है। और ये जो उपदेशात्मक रासो थे, जिस जैसा कि नाम से ही पता चलता है, इनका मूल उद्देश्य क्या था, संप्रदाय की शिक्षाओं का प्रसार करना, ठीक है। तो ये हो गया आपका जैन काव्य के बारे में, इससे ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, इतना भी अगर आप कर लेंगे तो एक टिप्पणी लिखने जितना आपका हो जाएगा, ठीक है। अब आप नेक्स्ट देखिए अमीर खुसरो। अमीर खुसरो देखिए क्या है, तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी के कवि हैं और ये एक तरीके से बहुत ही अच्छे एक तरीके से आप कह सकते हैं इनका बड़ा अद्भुत व्यक्तित्व था, क्योंकि ये दरबारी भी थे, दरबार में रहते थे, लेकिन सूफ़ी भी थे, ठीक है। जो औलिया जी थे वो इनके गुरु थे, कवि थे, शब्दकोशकार थे, संगीतकार थे, इतिहासकार थे और हिंदी खड़ी बोली में इनका बहुत महान योगदान है, क्योंकि हिंदी खड़ी बोली के ये पहले कवि माने जाते हैं। जैसी खड़ी बोली इन्होंने अपने साहित्य में यूज़ की, उसके बाद फिर 500 साल का गैप हुआ और तब जाके फिर वो खड़ी बोली का दर्शन होता है। तो इन्होंने 500 साल पहले ही उस तरह की खड़ी बोली लिख ली थी, ठीक है। अब इन्होंने किस तरह की रचनाएं की हैं, तो देखिए पहेलियाँ, मुकरियाँ, सुखने, गजल, ढकोसला, ये सब इन्होंने लिखा। अब ये क्या है, देखिए पहेलियाँ तो आप समझते ही हैं, मुकरी भी वैसा ही होता है, उसका एक थोड़ा सा बस चेंज करके है। जैसे फॉर एग्जांपल इसमें क्या होता है कि दो सखी हैं जो आपस में बातचीत कर रही है, तो पहली सखी कुछ क्वेश्चन बताती है और दूसरी सखी उसका आंसर जो करेगी वो हमेशा साजन करती है, लेकिन एक्चुअल में आंसर कुछ और होता है। फॉर एग्जाम्पल आ, मेरा मोसे सिंगार करावत, आगे बैठ के मान बढ़ावत, वासे चिकन न कऊ दीसा, ए सखी साजन ना सखी सीसा। तो ये मुकरी का एग्जाम्पल है, अगर आप इसको लिखना चाहें तो लिख लीजिएगा, ये आपको एग्जाम्पल देने में काम आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद जो ये पहेली, मुकरी और सुखने हैं, आपको ध्यान ये रखना है कि ज्ञान मूलक साहित्य के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ से जो है अमीर खुसरो ने एक ज्ञान मूलक साहित्य की शुरुआत की। देखिए जनरली क्या था इस समय में, दरबारी माहौल था और दरबार में क्या थी, श्रृंगार मूलक, वीरता मूलक, इस तरह की जो मनोरंजन रंजक कविताएं थी, मनोरंजन वाला जो साहित्य था उसका, उसको लिखा जा रहा था, जो हल्के किस्म का था, ठीक है। लेकिन इन्होंने क्या किया अमीर खुसरो ने, इन्होंने ज्ञान मूलक साहित्य की भी रचना की, ठीक है। एक और चीज़ इनके बारे में आपको ध्यान रखनी होगी कि जो बच्चों के लिए जो है साहित्य, बाल साहित्य की शुरुआत भी अमीर खुसरो से ही मानी जाती है, क्योंकि इनकी ये जो पहेलियाँ थी, ठीक है, ये बाल मूलक साहित्य के अंदर में आता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एक थाल मोती से भरा, सबके सिर औंधा धरा, चारों ओर वह थाल फिरे, मोती उससे एक न गिरे। तो ये तो आपने अपने बचपन में भी सुना होगा। तो ये ज्ञानमूलक साहित्य आप ध्यान रखेंगे, बाल साहित्य आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद आपने याद रखना है कि खड़ी बोली हिंदी और उर्दू के ये पहले कवि माने जाते हैं। इन्होंने अपने साहित्य में जिस तरह की शब्दावली यूज़ की खड़ी बोली और उर्दू की, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इनको पहला कवि मानते हैं। बाल साहित्य वाली बात हो गई। फिर इनके साहित्य में बहुत ज़्यादा सूफियाना भाव भी नज़र आता है। जो प्रसिद्ध सूफी संत थे निज़ामुद्दीन औलिया, उनके ये शिष्य थे और उनकी मृत्यु के बाद पर इन्होंने जो है एक दोहा रचा था, जिसका एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। जब अमीर खुसरो का जो साहित्य की संवेदना आप बताएंगे तो उसमें जैसे आप बताएंगे कि सूफियाना भाव पे भी ये लिखते थे, तो इसमें है कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन बही चहुदेश, ठीक है। उसके बाद इन्होंने धार्मिक आडंबरों पर चोट की है, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट बात ये रखनी है कि वैसा काल जिसमें श्रृंगार प्रधान था, जिसमें स्त्री को एक भोग की वस्तु के रूप में देखा जाता था, वहाँ पे इन्होंने एक साधारण घर की बेटी की समस्या को लेके जो है कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं, जिसका एग्जाम्पल है काहे काहे को ब्याहे परदेस सुन बाबुल मोरे। तो ये आप अपने नोट से देख लीजिएगा, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। अब देखिए इन्होंने किस तरह की भाषा का प्रयोग किया, तो हमने देखा खड़ी बोली का और ब्रज भाषा का जो आरंभिक प्रयोग था वो इनके यहाँ मिलता है। ब्रज भाषा देखिए भक्ति काव्य में नज़र आती है बहुत अच्छे तरीके से, और रीति काव्य में तो एकदम चरम पे पहुंच जाती है। तो ब्रज भाषा और खड़ी बोली के आरंभिक लक्षण जो हैं वो इनके साहित्य में दिखाई देते हैं। इसके अलावा इन्होंने क्या किया है, फारसी और हिंदी का बड़ा अद्भुत सा समन्वय कर दिया है।
तो एक ये इनकी प्रयोगशीलता को दर्शाता है। इसके अलावा इनकी जो भाषा थी वो किस प्रकार की थी? चित्रात्मक या बिंबात्मक भाषा। अब ये क्या होता है? देखिए, अगर कुछ इस तरह की पंक्तियाँ सामने हों कि उनको पढ़ते हुए या उनको सुनते हुए आपके सामने एक पिक्चर रिप्रेजेंट होने लगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई आपको बताए कि एक चिड़िया थी, उसके सुनहरे पंख थे, लाल रंग का कुछ था और इस तरह की चीज़ें, वहाँ पे एक बगीचा था, लाल रंग के फूल थे, तो जैसे जैसे मैं ये बोलते जाऊँगी आपके सामने वैसा पिक्चर बनता जाएगा। तो ये जो आपके सामने जो चित्र बन जाता है इसी को बोलते हैं कि बिंब वाली जो एक शैली है, इसका प्रयोग कवि ने किया है। तो इसी को चित्रात्मकता भी बोलते हैं या बिंबात्मकता भी बोलते हैं और ये ये प्रयोग करते थे, ठीक है। तो इतना आपको अगर अमीर खुसरो के बारे में पता है तो एक टिप्पणी लिखने के लिए ये इनफ है। अब हम देखते हैं विद्यापति, ठीक है। तो विद्यापति इम्पॉर्टेंट है, ये चौदहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के हैं। देखिए, आदिकाल के सबसे अंतिम समय का जो आ, समय था बेसिकली उसमें विद्यापति आते हैं, लेकिन इनको बेसिकली आना चाहिए था भक्ति काव्य के स्टार्टिंग में, लेकिन शुक्ल जी ने क्योंकि इनको आदिकाल में रख दिया है तो फिर वैसी परंपरा चल पड़ी है। तो ये आदिकाल के कौन से मैथिल कवि हैं, क्योंकि इस समय तक क्या था, अलग-अलग बोलियों का विकास हो चुका था। तो इनकी जो रचनाओं के बारे में पता चलता है, टोटल चौदह रचनाएं पता चलती हैं, जिसमें से ग्यारह संस्कृत में है और तीन हिंदी में है, ठीक है। क्या क्या नाम है, तीनों का नाम आप याद रखेंगे। एक है कीर्तिलता और कीर्ति पताका और पदावली। कीर्ति पताका जो है अनुपलब्ध है, मिली नहीं है, तो इसके बारे में हमें अलग-अलग सोर्सेज से पता चलता है, ठीक है। और इनकी जो एक तरीके से ख्याति है, है ना, वो पदावली के बेस पे है। पदावली को लेके भी एक दो विवाद चलते हैं जिनको हम अभी देखेंगे, ठीक है। तो अब हम पहले देखते हैं कीर्तिलता के बारे में। कीर्तिलता की जो हम बात कर रहे थे और जो कीर्ति पताका है, ये इन्होंने जो राजा कीर्ति सिंह थे, ठीक है, उनके दरबार में रह के इसकी रचना की है। जबकि जो पदावली का वर्णन किया है वो राजा शिव सिंह के दरबार में रहते हुए किया है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं पहले कीर्तिलता के बारे में। तो ये बेसिकली एक छोटा प्रबंध काव्य है, इसको चरित्रमूलक खंड काव्य भी कहते हैं। इसमें जो कहानी लिखी है वो बेसिकली जो राजा कीर्ति सिंह है उसका चरित्र चित्रण इसमें इन्होंने किया है। और इसके बारे में एक बात आपको ये याद रखनी है कीर्तिलता के बारे में कि ये सिर्फ पद्यात्मक नहीं है, सिर्फ पद के रूप में इसकी रचना ही है, कहीं कहीं इसमें गद्य का भी प्रयोग हुआ है, ठीक है।
अब देखिए कीर्तिलता में दरबारी परंपरा की सारी विशेषताएँ प्रयोग हुई हैं। दरबारी परंपरा में क्या होता है, जो राजा हैं जिन्होंने आपको संरक्षण दिया है तो आप उनकी ही प्रशंसा करेंगे, और क्योंकि ये आदिकाल है और रासो काव्य, वीरता, श्रृंगार इस तरह की चीज़ें एक तरीके से उभार पे हैं या कह सकते हैं अपने चरम पे हैं, तो अतिशयोक्तिपूर्ण प्रशंसा ये जो है करते हैं, ठीक है, अपने राजा की, अपने आश्रयदाता की अतिशयोक्तिपूर्ण प्रशंसा करते हैं। लेकिन कीर्तिलता का देखिए एक महत्व इसलिए भी है कि इसमें ऐतिहासिकता सुरक्षित रखी गई है और इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मिलता है कि जौनपुर नगर का जो इन्होंने वर्णन किया है, ठीक है, वो बहुत ही ऐतिहासिक तरीके से सटीक वर्णन किया है। तो ये आप इसके बारे में याद रखेंगे। अब हम देखते हैं कि कीर्तिलता की भाषा किस तरह की थी। तो देखिए भाषा के बारे में इन्होंने खुद ही बता दिया है, एक छंद लिखा है इन्होंने, सकैये बाणी बहुजन भावई पाउआ रस को ममना पावई। इसका मतलब ये है कि संस्कृत भाषा जो है वो प्रबुद्ध जन को पसंद आती है और रस तो इसमें मुझे भी मिलता है, लेकिन उतना गहरा अर्थ नहीं मिलता, इसीलिए मैं अवहट्ट की पूजा करता हूँ। सेकेंड लाइन ये है इसकी, देसिल बाणा सब जन मिठा ता ती सण जपो अवहट्टा। मेरी प्रोनाउंसिएशन में अगर कुछ गलती हो गई हो तो माफ़ कीजिएगा। तो हम बेसिकली देखिए अब पहले क्या था, भाषा विज्ञान में एक विवाद चलता था कि अपभ्रंश और अवहट्ट ये दोनों एक ही है या फिर जो अवहट्ट है वो एक उपबोली है या फिर इनका एक दूसरे की जगह पे नाम प्रयोग होता है। तो देखिए विद्यापति ने क्योंकि वर्ड यूज़ किया अवहट्टा, तो माना गया कि ये अवहट्ट जो है एक अलग भाषा है, ठीक है, एक ही नहीं है। तो इस छंद का ये महत्व है कि जो विवाद चल रहा था कि अपभ्रंश और अवहट्ट क्या एक ही है, तो विद्यापति के इस छंद से पता चलता है कि एक नहीं है, ठीक है। अवहट्ट के बारे में ये लिखते हैं। अब ये निश्चित हो चुका है कि अवहट्ट जो है एक स्वतंत्र भाषा थी और नौवीं से ग्यारहवीं सदी में जो है प्रचलित रही है। इसके बारे में जब हम भाषा विज्ञान पढ़ेंगे और उसमें अवहट्ट वाला खंड पढ़ेंगे तो वहाँ पे देखेंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं कि अवहट्ट किस तरीके से अलग थी। जैसे इसमें विभक्ति जो है चिन्हों के स्थान पे परसर्ग, जो परसर्ग होते हैं उनका प्रयोग होने लगा था, संज्ञा जो थी वो स्वरांत ना होके अकारांत होने लगी थी। तो ये चीज़ें अभी सम, ये काफ़ी डिटेल में जब हम भाषा वाला खंड पढ़ेंगे तो वहाँ पढ़ेंगे, ठीक है। तो भाषा से अभी हम, अभी हमें एक तो क्या पता चला कि अवहट्ट में लिखते थे, दूसरा जो है अब देखिए पदावली के बारे में हम देखते हैं, ठीक है। पदावली ही वो रचना है जिसको लेके ये फेमस है। तो पहला तो ध्यान रखना है कि कृष्ण भक्ति से संबंधित पद इसके अंदर मिलते हैं। और पदावली में कौन सी भाषा यूज़ की गई है? मैथिली भाषा यूज़ की गई है, ठीक है। अब ये जो पदावली थी इन्होंने ये तब लिखी जब ये राजा शिव सिंह और जो उनकी रानी लखिमा देवी थी उनके दरबार में रह रहे थे। और ये हिंदी में माना जाता है कि जो कृष्ण भक्ति है उसकी पहली रचना है। हालांकि जयदेव ने गीत गोविंद और जो कवि हाल थे उन्होंने गाथा सप्तशती और चंडीदास ने कृष्ण काव्य पर, कृष्ण काव्य लिख दिया था। लेकिन अगर हिंदी की बात करें तो आपको याद रखना होगा कि प्राय ये माना जाता है कि कृष्ण भक्ति की ये पहली रचना है, ठीक है। और इसमें भी क्या याद रखना है, इसमें ये याद रखना है कि आ, कैसी रचना है जिसमें श्रृंगार और भक्ति आपस में मिल गए, ठीक है। इसके बारे में भी एक विवाद है, वो हम देखेंगे। तो अब देखिए बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पे हम देखेंगे कि हिंदी में जो पहले लिखी जा चुकी थी गीत गोविंद, हाल कवि ने जो गाथा सप्तशती लिखी थी, ये उसकी कड़ी में तो अगली थी, ठीक है, और ये विद्यापति का आ गया। और जो सूर की काव्य धारा आई, ठीक है, उसकी कवि के उस परंपरा के लिए आधार बनी। तो एक वर्ड आपको यहाँ पे याद रखना है कि परंपरा निर्वाह से लेके परंपरा विस्तार तक जो पदावली का महत्व है, ठीक है, इसके लिए पदावली जानी जाती है कि इन्होंने अपनी पिछली परंपरा का निर्वाह किया और फिर उस परंपरा का सूर के यहाँ पे जब कृष्ण काव्य अपने चरम पर पहुँच गया वहाँ तक विस्तार किया, ठीक है। अब हम देखते हैं कि देखिए पहले तो क्या था कि परवर्ती अपभ्रंश थी, ठीक है, उससे हमारी प्रारंभिक हिंदी के रूप आए और प्रारंभिक हिंदी के साथ साथ हिंदी बोलियां भी आई और उससे इतर भी भाषा आई। यहीं से जो है हमारी मैथिली भाषा का विकास हुआ और पदावली को जो है मैथिली भाषा में लिखा गया, ठीक है। अब देखिए ये आता है क्वेश्चन एक कि जो विद्यापति हैं वो श्रृंगारी कवि हैं या भक्त कवि हैं। तो देखिए शुक्ल जी ने इसके बारे में एक तरीके से काफ़ी कड़े शब्दों का प्रयोग किया है। शुक्ल जी कहते हैं कि विद्यापति एक श्रृंगारी कवि हैं, क्योंकि अगर उन्हें भक्ति ही करनी होती तो विद्यापति शिव भक्त थे, तो उन्हें शिव की भक्ति करनी चाहिए थी, कृष्ण की नहीं, ठीक है। और इसमें वैसे भी जो ये पद है ये काफ़ी ज़्यादा श्रृंगार प्रधान पद हैं, भक्ति प्रधान नहीं है। तो इसलिए शुक्ल जी हो गए और जो आपके राम कुमार वर्मा हैं, बच्चन सिंह हैं, निराला हैं, ये कहते हैं कि विद्यापति एक श्रृंगारी कवि है, क्योंकि पहला तो एक श्रृंगार में भी देखिए संयोग वर्णन भी होता है, वियोग वर्णन भी होता है, लेकिन विद्यापति ने क्या किया है, केवल संयोग वर्णन पर ही बल दिया है। दूसरा, मूलतः शैव थे तो भक्ति शिव की क्यों नहीं की। तो शुक्ल जी की एक स्टेटमेंट आती है कि आजकल अध्यात्म जो रंग है, ठीक है, इसके चश्मे इतने ज़्यादा सस्ते हो गए हैं कि जैसे कुछ लोगों ने उन चश्मों को चढ़ा के गीत गोविंद को आध्यात्मिक बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। तो ये स्टेटमेंट आप एक याद रखेंगे, अगर ये टिप्पणी आती है तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। लेकिन वहीं पे दूसरे कुछ साहित्यिक आलोचक हैं जो कहते हैं कि विद्यापति भक्त कवि थे, और इसमें से एक है जॉर्ज ग्रियर्सन। इन्होंने एक अपनी बुक लिखी थी और उसका नाम था मैथिली क्रेस्टोपैथी। ठीक है, बुक का नाम भले ही ना याद रखें, आपको जॉर्ज ग्रियर्सन नाम याद रहना चाहिए। इन्होंने इसमें दावा किया कि जो राधा और कृष्ण हैं वो तो बेसिकली प्रतीक हैं, सिंबल हैं। जो राधा है वो जीवात्मा का, जैसे हम मनुष्य हैं, इनका एक तरीके से प्रतीक है, और कृष्ण उस परमात्मा का जो है एक प्रतीक है। और जीवात्मा परमात्मा से मिलने के लिए जैसे प्रयत्नशील है, उसी का वर्णन जो है इनके पदों में हुआ है। ठीक है, इसके अलावा जो श्याम सुंदर दास हैं और जो ब्रजनंदन सहाय हैं, उन्होंने भी इनको भक्त कवि ही मानना है। तो बेसिकली इस विवाद का एज सच तो कोई समाधान नहीं हुआ है। हमारे एग्ज़ाम के हिसाब से हमें ये लिखना है कि ये एक श्रृंगार समन्वित भक्ति है जो कि गीत गोविंद वाली परंपरा का निर्वाह करती है। ठीक है, क्योंकि हम आगे चल के देखेंगे जो सूर की रचनाएं हैं उनमें भी हमें श्रृंगार और भक्ति का समन्वय किसी हद तक दिखाई देता है। ठीक है, और इसमें एक जो ये वाला जो राइटर हैं इनका एक आप जो पक्ष दे सकते हैं उसके बारे में ऐसे लिख सकते हैं कि जैसे कृष्णदास और गोविंद दास ने विद्यापति को भक्त के रूप में बताया है। उसका तर्क ये है कि राधा और कृष्ण के संयोग का महाकाव्यात्मक वर्णन करने के बावजूद यदि सूरदास को भक्त माना जा सकता है तो विद्यापति को क्यों नहीं। ठीक है, तो शुक्ल जी की स्टेटमेंट याद रखेंगे, ये वाले स्टेटमेंट याद रखेंगे और एंड में कंक्लूजन में बताएंगे कि श्रृंगार समन्वित भक्ति थी। ठीक है, अब एंड में हम देखते हैं, देखिए क्वेश्चन आता है टिप्पणी करने के लिए कि विद्यापति के कृष्ण या विद्यापति की राधा, जो कि UPSC पूछ भी चुकी है। ठीक है, तो देखिए ईश्वर को बेसिकली तीन तरीके से हम जानते हैं, शील, शक्ति और श्रृंगार। जब कृष्ण का गीता वाला जो रूप वर्णन होता है तो उसमें शील और शक्ति प्रमुख होते हैं, श्रृंगार भी होता है, लेकिन जो एक तरीके से हैवी आप कह सकते हैं, वो जो पक्ष है वो शील और शक्ति का ही रहता है, यानी कि लोक मंगलकारी पक्ष जो है वो लोक रंजनकारी पक्ष पर हावी है। लोक मंगलकारी यानी कि समाज का, जन का भला करने वाले, लोक रंजन यानी कि एक तरीके से जो रस है, सौंदर्य है, ठीक है, श्रृंगार है, उस पर बल दिया जाता है। तो गीता में कृष्ण का लोक मंगलकारी पक्ष प्रधान है, लेकिन विद्यापति के कृष्ण का लोक रंजनकारी पक्ष जो है हावी है, ठीक है। यहाँ पे श्रृंगार ही केंद्र में है और शील और शक्ति गौण हो गए हैं, ठीक है। तो विद्यापति क्योंकि हिंदी काव्य परंपरा के पहले कवि माने जाते हैं जिन्होंने कृष्ण पर अपनी लेखनी चलाई है, तो उनके कृष्ण गीता के कृष्ण नहीं हैं, उनके कृष्ण जो गीत गोविंद या गाथा सप्तशती थी उसके जो कृष्ण हैं वहाँ पे हैं। यहाँ पे शक्ति और शील ये हाशिए पे चला गया है, ठीक है। इसी तरह की लैंग्वेज आपको अपने पेपर में यूज़ करनी है। जब आप हिंदी लिटरेचर लेते हैं ना तो आपकी जो भाषा है वो आम बोलचाल की भाषा नहीं हो सकती है, है ना। थोड़ा सा आपको जो साहित्य की भाषा है उसकी जो गरिमा है उसको लेके चलते हुए ही पेपर में अपनी आंसर राइटिंग भी करनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद देखिए जो क्या है, हमने बताया था कि इनके जो कृष्ण थे वो बाद में सूरदास के लिए, नंददास के लिए और भारतेंदु के साहित्य के लिए आधार बनते हैं, ठीक है। परंपरा निर्वाह, परंपरा विस्तार मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। इसके अलावा आप एक दो एग्जाम्पल देंगे कि कृष्ण इतने ज़्यादा सुंदर हैं कि राधा जी को ऐसा लगता है कि इतना सौंदर्य तो स्वप्न में ही हो सकता है। तो एक एग्जाम्पल है, ए सखी देखल एक अपरूप सुनैत मानवी सपन स्वरूप, ठीक है। तो ये इस तरह का एग्जाम्पल आप दे सकते हैं कि कृष्ण का सौंदर्य पक्ष बहुत प्रधान है। अब देखिए विद्यापति की राधा, ये क्वेश्चन आ भी चुका है और ये क्वेश्चन अभी फिर भी इम्पोर्टेंट है टिप्पणी के रूप में। तो देखिए राधा एक ऐसा नारी चरित्र है हिंदी साहित्य साहित्य का जो आदिकाल से लेके आधुनिक काल तक लगातार उपस्थित रहा है, ठीक है। तो जयदेव के गीत गोविंद में इसको पहली बार प्रमुखता प्राप्त हुई थी। तब से लेके फिर जो धर्मवीर भारती हैं उन्होंने बीसवीं सदी में अपना कनुप्रिया लिखा है। तो तब तक राधा जी जो हैं अपने अलग-अलग स्वरूप में हिंदी साहित्य में पाठकों के सन्मुख आती रही हैं। अब जो विद्यापति जी की राधा हैं उनकी क्या विशेषता है? तो पहला है कि इन्होंने कृष्ण के बराबर दर्जा दिया है राधा को। अभी तक क्या होता था कि जब कृष्ण काव्य लिखा जाता था तो कृष्ण का पक्ष ज़्यादा हावी रहता था और राधा थोड़ा गौण चली जाती थी, लेकिन इनके काव्य में कहीं कहीं तो राधा का महत्व जो है वो कृष्ण से भी ज़्यादा हो गया है, ठीक है। और यही परंपरा फिर आगे बनी रही है। दूसरा क्या है, इनके यहाँ पे राधा की शारीरिक और मानसिक दोनों ही विशेषताओं का बहुत ज़्यादा सघन वर्णन रहा है, इतना ज़्यादा कि फिर जो इस परंपरा की जो शेष रचनाएं थी उसमें वैसा मिलता ही नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, जैसे कृष्ण सौंदर्य एक तरीके से सेंटर में था, ऐसे राधा सौंदर्य भी सेंटर में है, अपरूप सौंदर्य है उनका, और इनकी सुंदरता की बहुत ज़्यादा सुंदर सुंदर उपमानों से तुलना की गई है। जैसे आप स्वर्ण कमल, कनक वल्लरी, ये जो वर्ड है यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसमें भी अ, आप जो है अगर एग्जाम्पल देना चाहें तो ये दे सकते हैं, जहाँ जहाँ जुग पग धरई तहाँ तहाँ सरोरुहु झरई, जहाँ जहाँ झलकत अंग तहाँ तहाँ बिजुरी तरंग। ठीक है, इसका मीनिंग कुछ इस तरीके से है कि राधा जी जहाँ जहाँ भी अपने पैर रखती हैं वहाँ कमल झड़ने लगते हैं और उनका सौंदर्य ऐसे ही झलकता है कि विद्युत तरंगें उत्पन्न होने लगती हैं। ठीक है, और ये देखिए फिर से वही है कि जयदेव से स्टार्ट हुआ, विद्यापति ने आधार दिया और सूर तक जो है विस्तार किया। ठीक है, उसके बाद इन्होंने क्या किया था, जो संस्कृत और बांग्ला की परंपरा थी उसको लेके हिंदी काव्य परंपरा को दे दिया, ये इनका महत्व है। ठीक है, तो आप कह सकते हैं कि कुल मिलाकर विद्यापति ने संस्कृत व बांग्ला परंपरा से राधा के चरित्र को लिया और हिंदी काव्य परंपरा को सौंप दिया। और इनके काव्य में ये राधा का चरित्र इतना प्रभावशाली बन गया कि जो आगे वाले कवि थे, जैसे सूर थे, बिहारी हैं, घनानंद हैं, भारतेंदु हैं, धर्मवीर भारती हैं, ये भी राधा के महत्व को एक तरीके से नकार नहीं सके हैं। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। उसके बाद ये आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। एक नेक्स्ट लेक्चर आएगा जिसमें हम रासो काव्य धारा को कंप्लीट करेंगे और आपका आदिकाल कंप्लीट हो जाएगा। तो तीन या चार वीडियो टोटल हुई और आपका एक काल कंप्लीट हो गया, ऐसे फिर नेक्स्ट हो जाएगा। और फेबररी तक हम लोगों ने अपना टारगेट रखा है सिलेबस को कंप्लीट करने का। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट सेक्शन में अपनी फीडबैक दीजिए, क्योंकि अगर आप लोग मोटिवेट करेंगे, आप लोगों को पसंद आएगा तो हम लोगों को अच्छा कंटेंट देने का एक प्रोत्साहन मिलता है। और ये आप मान के चलिएगा कि यूट्यूब पे जो हिंदी साहित्य के लेक्चर अवेलेबल हैं उनमें आपको इस चैनल पे एक बेहतर कंटेंट ही उपलब्ध होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you very much. Channel से जुड़े रहिएगा और please subscribe to the channel. Thank you, thank you very much.